Hello and welcome to the studio traders. Apollo hospital को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। जनरली जो हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं डेली टाइम फ्रेम पर रीडिंग के बाद में लोअर टाइम फ्रेम यानी कि फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर अपनी entry and stop loss targets को आइडेंटिफाई करने के बाद में कोई ट्रेड, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि डेली टाइम फ्रेम को हम थोड़ा सा इग्नोर करके डेली टाइम फ्रेम से थोड़ा सा छोटा टाइम फ्रेम यानी कि वन आवर टाइम फ्रेम का यूज़ करते हैं। इसको क्लास में भी हमने कई बार बताया है कि नेकेड आइज के थ्रू हम लोग कैसे वन आवर टाइम फ्रेम पर अपने सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस निकाल करके ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। सेम सिस्टम को आज के दिन हम यहाँ पर एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे अपोलो हॉस्पिटल की लाइव ट्रेड्स के चार्ट पर समझने से पहले इसको थोड़ा सा हम ड्राइंग के थ्रू आपको क्लियर कर देते हैं। ड्राइंग के थ्रू ये होता है कि पिक्चर होती है वो थोड़ी सी साफ। अब देखिए जैसे कि ये हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। अब इस रेजिस्टेंस के पास, पास में क्या होता है कि जैसे ये हमारा प्राइस का मूवमेंट है, इस जगह पर गया और यहाँ से जाकर के स्टक हो जाता है और वापस से प्राइस आपको फिर डाउन मूव में दिखेगा। अगेन प्राइस अप साइड की तरफ जाएगा और फिर से इसके अंदर डाउन मूव दिखेगा, अगेन अप साइड की तरफ और अगेन डाउन। कई बार ऐसा होता है कि प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करके अप साइड की तरफ जाता है और ये एक फेक ब्रेकआउट के थ्रू प्राइस वापस से नीचे आ जाता है। ये इसके करंट मूव्स हो गए। हो सकता है कि प्राइस किसी लेवल से, अब अगर ये यहाँ पर है तो हो सकता है ये इस जगह से टूट करके नीचे की तरफ गिरा हो, लेकिन अगर प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है तो यहाँ से मूवमेंट देने के बाद में ये अप साइड की तरफ जाता हुआ दिखेगा। कुल मिलाकर के ये जो लाइन हमने ड्रॉ की है इसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट गिरता है चार्ट के ऊपर, वो चाहे रेजिस्टेंस के थ्रू हो या फिर सपोर्ट्स के थ्रू। एक ऐसी लाइन हम लोगों को ड्रॉ कर लेनी होती है जिसको कि मार्केट बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करे। सबसे सिंपल और सबसे जो फर्स्ट थिंग होगी दिमाग में रखने वाली। तो ये तो हो जाएगा जब हम लोग आवरली टाइम फ्रेम पर अपने कोई भी लेवल्स निकालेंगे तो सिंपली आपको क्या कर लेना है कि एक लाइन ऐसी ड्रॉ कीजिए कि जिसको कि मार्केट ने बहुत अच्छी तरह से रिस्पेक्ट किया हो, तीन बार चार बार इस तरह से रिस्पेक्ट किया हो, हम वो लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, ये पहली चीज़ हो गई जो कि अपोलो हॉस्पिटल में आप साफ साफ देख रहे हो। अभी कुछ नेचर होते हैं स्टॉक्स के, जैसे अपोलो हॉस्पिटल का नेचर है कि अगर फर्स्ट कैंडल, जैसे कि ये ग्रीन कैंडल है ना, आप देख लेना अपोलो हॉस्पिटल आज इस ग्रीन वाली कैंडल का हाई नहीं तोड़ पाएगा, ये वाला, और इसके नीचे अगर मूवमेंट आनी है तो प्राइस के अंदर डेली टाइम फ्रेम पर आपको रेड कैंडल फॉर्म होती हुई दिख जाएगी और इस ग्रीन कैंडल के ऊपर प्राइस नहीं निकल पाएगा। इस वजह से हमने क्या किया, अपने स्विंग्स के स्टॉप्स लगा करके डाउन साइड की तरफ अपना ट्रेड एग्जीक्यूट ऑलरेडी कर दिया है। जैसे कि position book, position book thousand rupees के अराउंड अपना जो प्रॉफिट है सेवन हंड्रेड चल रहा है, तो एग्जैक्ट फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड पर हमारी एंट्री है। एंड यहाँ पर अभी फाइव मिनट पर चलेंगे थोड़ी देर में, पहले इसको हम लोग आवरली टाइम फ्रेम पर समझेंगे। सो, यहाँ पर देखिए हमने एक लाइन ड्रॉ की, एक रेंज हमने ड्रॉ कर ली, इसको डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कि प्राइस के मूवमेंट्स किस तरह के हो रहे हैं, इसको समझने की कोशिश कीजिए। एक, दो, यहाँ पर देखिए प्राइस ने मूवमेंट दिखाया था अपसाइड की तरफ, वापस से प्राइस हमारा नीचे गिर गया, थ्री एंड ये फोर, लास्ट ट्रेडिंग सेशन है ये। और आज भी मार्केट इसी जगह पर है। सिंपली कोई भी, ये जस्ट क्या होता है ना, एक पॉइंट ऑफ व्यू का फ़र्क होता है। हम लोग इसको ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज बोल देते हैं, हम लोग इसको सिस्टम बोल देते हैं, फॉर्मूला, आप जो बोलो, जस्ट जो अभी तक हम समझ पाए हैं ये एक जस्ट पॉइंट ऑफ व्यू है कि चार्ट को हम किस तरह से देख रहे हो और आप किस नज़रिए से चार्ट को देख रहे हो। अभी अपोलो हॉस्पिटल के अंदर बहुत से लोगों के स्टॉप लॉसेस गए होंगे। मे भी हो सकता है कि अगर हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर जाएं, कि जैसे आवरली टाइम फ्रेम पर यहाँ पर आप देख रहे हो ना, तो कैंडल्स कुछ इस तरह की बनी, तो कुछ लोगों ने इस जगह पर अपने ट्रेड एग्जीक्यूट किए हों, कुछ लोगों ने इस जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट किए हों। हमने क्या किया कि हायर टाइम फ्रेम पर रीडिंग की, सबसे पहले हमने हायर टाइम फ्रेम पर रीडिंग की और ये पता लगाया इसका एक्सपेक्टेड हाई आज के दिन का क्या हो सकता है, या फिर इसका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पॉइंट क्या हो सकता है कि जिसका, जिसको ब्रेक करने में मार्केट को आज थोड़ी सी प्रॉब्लम होने वाली है। तो हमने सबसे पहले अपना वो वाला पॉइंट आइडेंटिफाई किया, तो हमें एग्जैक्ट हाई मिल गया और इस हाई के पास से हमने क्या किया, अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट किया। सो हमने इस जगह पर ट्रेड नहीं किया, इस जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया। अब हम ये चीज़ हम आपको क्यों बता रहे हैं, क्योंकि जिन्होंने भी इस एक जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट किए होंगे, या तो यहाँ पर या फिर यहाँ पर, तो उनके स्टॉप लॉसेस जाएंगे अगर उन्होंने रीडिंग नहीं कर रखी है। और दूसरी चीज़, अगर मार्केट को ऊपर नहीं जाना है तो इन लोगों के स्टॉप लॉसेस जाएंगे, और अगर मार्केट को अप साइड की तरफ जाना है तो क्या होगा, मेरा स्टॉप लॉस जाएगा और जिन्होंने अर्ली एंट्री ली है उनको और बड़े प्रॉफिट्स शो करेगी मार्केट। ओके, दोनों ही कंडीशंस बन सकती हैं, लेकिन जितना हम समझ पा रहे हैं आज अपोलो हॉस्पिटल जिन लोगों ने बाई कर रखा है उनका स्टॉप लॉस लेकर के डाउन साइड की मूवमेंट्स दिखाएगी। एक जो हमारे पास सबसे स्ट्रॉन्ग बेस है ये बात कहने का कि आवरली टाइम फ्रेम पर हमारे पास एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस पॉइंट है। अभी इसको हम और अच्छी तरह से एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। आवरली हो गया, अब हम क्या करते हैं ना, एक बार डेली टाइम फ्रेम पर जाते हैं और वहाँ पर भी आइडेंटिफाई कर लेते हैं, मतलब वहाँ पर भी अपने कंफर्मेशंस ले लेते हैं। तो देखिए आपको डेली टाइम फ्रेम पर भी यहाँ पर रेजिस्टेंस दिख जाएंगे। आवरली टाइम फ्रेम का यूज़ कई बार हम वीक में एक दो बार हम आवरली टाइम फ्रेम एक बार देख लेते हैं। आवरली टाइम फ्रेम के थ्रू भी ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाता है क्योंकि वो सबसे सिंपल होता है, उस पर कोई टेक्निकल एनालिसिस नहीं लगानी है। हम लोग नेकेड चार्ट्स के थ्रू ही उसके ऊपर अपने रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट्स को आइडेंटिफाई करने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया जाता है। अगर भटकाव है, वही जो हर बार सारी चीज़ें होती हैं कि भटकाओ, आप आवरली भी देख रहे हो, आप डेली भी देख रहे हो, आप वीकली भी देख रहे हो, आप मंथली भी देख रहे हो, आप ईयरली भी देख रहे हो, बहुत स्ट्रॉन्ग करने के चक्कर में आप उसके ऊपर दो दो चार चार पाँच पाँच इंडिकेटर लगा करके देख रहे हो, तो फिर किसी काम का नहीं है, किसी मतलब का नहीं। एक सिस्टम फिक्स, एक जो आपका सेगमेंट है वो फिक्स, वरना एक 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 लॉट दो लॉट के चक्कर में कई लोग बर्बाद हो गए, मार्केट छोड़ दिए, वो चले गए।
कहने को था कि वो लोग प्रैक्टिस करें, सब कुछ करें, लेकिन एट द एंड आपको मार्केट के आसपास फिर दिखाई नहीं पड़ेंगे अगर एक सिस्टमेटिक वे नहीं है और एक सही सेगमेंट को अगर आपने चूज़ नहीं कर लिया। क्योंकि अगर आप सीख रहे हो तो शुरुआत के दो से तीन साल आपको स्टॉक मार्केट के अंदर इक्विटी ट्रेडिंग को देने ही पड़ेंगे। अगर इस रूल को आपने ब्रेक किया तो बहुत हद तक चांस है, बहुत हद तक का मतलब ये कि 80 टू 90 परसेंट चांस है आप मार्केट छोड़ दो, क्योंकि जितनी, जितने पास से हमने मार्केट को देखा है, सिर्फ अपने ही हमने ही समझा, सिर्फ उतना ही नहीं, जितने लोगों से हमने बात की, जितने लोगों का एक्सपीरियंस। फर्स्ट डे जब इंट्रोडक्शन होता है तो अधिकतर लोगों का यही निकल करके आता है कि एक सही सेगमेंट चूज़ ना कर पाने की वजह से बहुत सारा और बहुत बड़ा लॉस किया। और यहाँ पर सिर्फ हम लोगों की गलती नहीं, मार्केट में कुछ इस तरह की हवा फैला रखी गई है कि अगर आपने डेरिवेटिव से ऑप्शंस को ट्रेड शुरुआत में ही नहीं कर लिया तो फिर आपने कुछ किया नहीं। मार्केट सफिशिएंट टाइम, एक सफिशिएंट एक्सपीरियंस के बगैर अगर आप वहां पर गए, लुट जाना है, इसके अलावा और कुछ होना नहीं है। बाकी आप सभी लोग समझदार हो, क्या सही है क्या गलत, उसके ऊपर आप लोग खुद अपनी एनालिसिस करो, किसी के कहने में या किसी के बहकावे में नहीं। अब देखिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। डेली टाइम फ्रेम हमने यहाँ पर देख लिया ना, एक ये और दूसरा ये एक अपना रेजिस्टेंस। अब हमारे पास दो स्ट्रॉन्ग एविडेंस हो गए कि ये एक एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस पॉइंट है, ठीक है। अब हम चले चलते हैं फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। अब फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हम आपसे क्या बोल रहे हैं कि प्राइस को नीचे की तरफ गिरना है। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, सारी मार्किंग्स हम डिलीट करते हैं। सबसे पहला है एक ये मदर कैंडल हमने मार्क, एक मदर कैंडल हमने मार्क कर ली। अब इस मदर कैंडल के अंदर कई सारे इंटरनल स्ट्रक्चर्स फॉर्म हुए हैं। उन इंटरनल स्ट्रक्चर्स के थ्रू किस तरह से मार्केट बिहेव कर रही है इसको समझिए कि जैसे एक तो ये मदर कैंडल बन गई, दूसरा मेरे पास जो फॉर्मेशन बन रही है वो ये वाली बन रही है, फिर भी हम लोग यहाँ पर अपनी एंट्रीज को होल्ड कर रहे हैं। ऐसा कैसे, ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए हमारे पास जो कंफर्मेशंस थे, कंफर्मेशंस इन द सेंस कि जब हम प्राइस को रीड कर रहे हैं तो हमें ये समझ में आ रहा है प्राइस डाउन अगेन अप। अब अगर इसको हमारे इंटरनल स्ट्रक्चर्स के अकॉर्डिंग प्राइस को अप साइड की तरफ ब्रेक कर देना है तो ये ब्रेक कर देना, क्योंकि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ तो गया ही है। यहाँ से देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ तो गया है ना हमारी इस मदर कैंडल को ब्रेक करने के लिए, बट इसके अंदर रिजेक्शन आ गया और प्राइस नीचे गिर गया, बट इसके अंदर रिजेक्शन आ गया और प्राइस हमारा नीचे गिर गया नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल के। अब इसकी वॉल्यूम को आप देख लो, क्योंकि वॉल्यूम से फिर एक्स्ट्रा कंफर्मेशंस कि प्राइस जो वॉल्यूम है इनकी वॉल्यूम्स हमारी गिर रही है, कम हो रही है। अब इससे हम लोग क्या चीज़ समझ सकते हैं कि प्राइस एक रेंज के अंदर है और वॉल्यूम्स थिन होती जा रही है, वॉल्यूम्स कमज़ोर पड़ रही हैं और प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर रुका हुआ है। अब अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो हाई वॉल्यूम होती और प्राइस हमारा रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देता, मतलब इस मदर कैंडल के हाई को ब्रेक कर देता, जिससे कि प्राइस के अंदर थोड़ी सी स्ट्रांगनेस होती, बायर्स और अच्छी तरह से एक्टिव होते और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाने की कोशिश करता, बट प्राइस हमारा फिर से नीचे की तरफ गिर गया और वॉल्यूम्स नहीं आई। ठीक है, अब फिर से देखिए क्या हुआ कि प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर रुका हुआ है।
दूसरी चीज़ कि एक हाई यहाँ पर लगा और दूसरा हाई यहाँ पर लगा, इसके हाईज डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। अब इसके अलावा क्या हुआ, यहाँ पर आप देखोगे अगर इस ग्रीन वाली कैंडल को मार्क लो, क्योंकि इंटरनल स्ट्रक्चर्स हैं ये, स्ट्रक्चर के अंदर स्ट्रक्चर्स फॉर्म होने को हम लोग स्ट्रक्चर्स के अंदर स्ट्रक्चर्स फॉर्म होने को हम लोग इंटरनल स्ट्रक्चर्स कहते हैं। यहाँ पर हमें एक चीज़ ये समझ में आ गई कि प्राइस हमारे हाइस को डाउन साइड की तरफ कन्वर्ट कर रहा है, उसको डाउन साइड की तरफ गिरा रहा है। आवरली टाइम फ्रेम पर हमने देखा कि प्राइस एक रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है और डेली टाइम फ्रेम पर भी हमने देखा कि प्राइस अपने रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है। हालांकि हम कंफर्मेशन लेने के लिए डेली टाइम फ्रेम पर गए, बट मैक्सिमम रीडिंग हमने जो इसके अंदर की वो थी आवरली टाइम फ्रेम पर। अब देखिए हम लोग वापस से चलते हैं आवरली टाइम फ्रेम पर और इसके अंदर एक चीज़ बता, अभी आपने सुना होगा हमने एक शब्द बोला था कि हर स्टॉक का अपना एक नेचर होता है। ये ऑब्जेक्टिवली हम सिर्फ एक स्टॉक की बात कर रहे हैं। मारुति के अंदर चले जाओगे तो आपको ये चीज़ नहीं दिखेगी, आप रिलायंस के अंदर चले जाओगे तो आपको ये चीज़ नहीं दिखेगी। ये स्टॉक टू स्टॉक एक एक नेचर होता है, हर स्टॉक अपना एक नेचर होता है रन रन करने का। उसी तरह से हम अपोलो के बारे में अगर आपको बताएं तो देखिए, अगर फर्स्ट कैंडल रेड है तो पूरे दिन मार्केट फिर आपको थोड़ा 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 करके ये अप साइड की तरफ जाते हुए दिखेगी। फर्स्ट कैंडल अगर आपकी ग्रीन बन रही है तो मे बी चांस है कि प्राइस का उस दिन आपको बड़ा मूव अप साइड की तरफ ना दिखे और प्राइस डाउन साइड की तरफ दिख जाए। इसके बाद में जैसे कि ये ग्रीन कैंडल बन गई और प्राइस देखिए फिर पूरे दिन आपका नीचे की दिशा में गिरा है। यहाँ पर देखिए रेड कैंडल बन गई और फिर प्राइस देखिए फिर पूरे दिन नीचे नहीं गया है, थोड़ा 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 करके प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया है। यहाँ पर भी देखिए प्राइस ने क्या किया, एक रेड कैंडल फॉर्म कर दी, फिर पूरे दिन मार्केट नीचे नहीं गिरी है, ये अप में ही गई है। यहाँ पर भी देखिए एक रेड कैंडल बन गई और फिर प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया है। यहाँ पर भी देखिए एक रेड कैंडल फॉर्म हो गई, बट यहाँ पर हम लोग फेल हो गए। प्राइस पूरे दिन अप साइड की तरफ गया, लेकिन एक ये जो कैंडल बन गई इसने दिन का लो तोड़ दिया, ब्रेक कर दिया, जाने दीजिए इसको। अब यहाँ पर भी देखिए क्या हो रहा है ना, एक रेड कैंडल फॉर्म हो रही है और प्राइस फिर हमारा पूरे दिन अप साइड। यहाँ पर क्या हो रहा है, एक ग्रीन कैंडल बन रही है और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ नहीं जा रहा, पूरे दिन फिर इसने डाउन मूव दिखाया। ये कुछ चीज़ें हैं। अगर हम ये बात आपको बोल रहे हैं कि प्राइस अगर एक रेड कैंडल फॉर्म कर रहा है तो फिर पूरे दिन वो नीचे नहीं गिर रहा है, उसका मूवमेंट धीरे धीरे करके अप साइड की तरफ ही जा रहा है। तो सिर्फ इस एक छोटी सी बात को ही हम नहीं देख रहे हैं या सिर्फ इतनी सी बात को ही हम नहीं लेकर के चल रहे हैं। यहाँ पर अगर ये ग्रीन कैंडल बन गई तो ठीक है, एक जो व्यू है हमारा वो सेट हो जाता है कि इसके अंदर अगर हो सकता है तो हम शॉर्ट सेलिंग करेंगे पहली। इसके बाद में हम एक चीज़ और देख रहे हैं कि क्या प्राइस हमारा एक एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस पॉइंट के पास में है, तो हाँ ये भी हमको समझ में आ रहा है कि प्राइस हमारा एक एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस एरिया को फेस कर रहा है। ओके, यहाँ पर डबल कंफर्मेशन हो गई। अब इसके बाद में देखिए ये स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर रखा हुआ है अपना पंद्रह सौ बीस रुपये का मेरा स्टॉप लॉस है। ओके, एंड एंट्री जो हमने इसके अंदर अपनी ली हुई है ये मेरी एग्जैक्ट फोर फाइव डबल ज़ीरो पर एंट्री है, फोर फाइव। एंड टारगेट्स जो हम इसके अंदर अपने एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं, आज का या तो डे लो या फिर कल की जो हमारी कैंडल है इस 325 की कैंडल के पास पर हम अपने टारगेट सारे बुक करने की कोशिश करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो एक चीज़ हुई है कि जिस कैंडल के हाइस को हम बार बार बोल रहे थे कि प्राइस अपने हाई को डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर रहा है। अब यहाँ पर देखिए एक बात जो हम बोल रहे थे कि प्राइस अपने हाई को डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर रहा है, जिन दो कैंडल्स के थ्रू हम ये बोल रहे थे कि सबसे पहले ये वाली कैंडल और दूसरी हमारी ये ब्लैक वाली कैंडल। बट हुआ क्या है फाइनली कि प्राइस ने ब्रेक किया और वापस से नीचे गिर गया। प्राइस ने यहाँ पर जितने भी लोगों के स्टॉप लॉसेस लगे हुए थे, मार्केट ने यहाँ से अपने स्टॉप लॉसेस लिए और अभी ये डाउन साइड का मूव दिखा रहा है। समझ पा रहे हैं? मतलब आवर सिर्फ आवरली टाइम फ्रेम ही, मतलब समझ पा रहे हैं ना, आवरली टाइम फ्रेम एक बहुत स्ट्रॉन्ग टाइम फ्रेम है रीडिंग करने के लिए। अब देखिए अभी जैसे 2-3 पॉइंट हमने उसके अंदर ऐड करके आपको बता दिए। अब आवरली टाइम फ्रेम पर सबसे पहली चीज़ तो अभी हमने क्या बताई कि अगर ग्रीन कैंडल बन रही है और मोस्ट ऑफ द टाइम क्या हुआ कि अगर ग्रीन कैंडल बन रही है तो मार्केट नीचे ही आ रही है, ठीक है, ये एक चीज़ हमने देख ली। हर बार ये, ये पॉइंट तो हमें मालूम है ऐसा होता है। अब इसके बाद में हमने क्या किया कि हायर टाइम फ्रेम पर अपने रेजिस्टेंस पॉइंट देख ली कि क्या प्राइस हमारा हमारे रेजिस्टेंस पॉइंट के पास में हमारे रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है, कि क्या प्राइस हमारा हमारे रेजिस्टेंस पॉइंट के पास में है, तो वो भी हमको यहाँ पर दिख गया। इसके बाद में हमने क्या किया कि थोड़ी सी कंफर्मेशन लेने के लिए हम लोग डे टाइम फ्रेम पर भी चले गए। यहाँ पर सिंपली अपनी रीडिंग करने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। सो अभी 3000 के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है और ऑर्डर बुक में 4520 का स्टॉप लॉस है अपना एंड 4500 पर अपनी एंट्री है, ठीक है। एक अच्छा मूव हमें यहाँ पर शो हो रहा है, प्रॉफिट्स भी इंक्रीज हुए होंगे, हाँ 3000 के अराउंड प्रॉफिट चल रहा है अपना। आई थिंक ये पूरा सिस्टम आपको समझ में आया होगा। आवरली टाइम फ्रेम पर पहले भी हमने काफ़ी वीडियोस अपलोड किए हैं और काफ़ी डिटेल्ड वीडियो है वो, और आज भी हमने आपको बताया है। अब ये तो अपोलो हॉस्पिटल का हो गया, कोई भी दूसरा आप स्टॉक ले लो। अब यहाँ पर एक और एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं, जैसे अमरा राजा बैटरी है। देखिए पहले से लेवल्स ड्रॉ है कुछ इसके अंदर। अब कुछ भी इसके अंदर नहीं करना है, सिर्फ नेकेड आइज के थ्रू आप ये देखिए कि प्राइस किस जगह पर सबसे ज़्यादा आपको रिएक्शंस दिखाता है। तो देखिए 1 2 3 ब्रेकआउट कर गया, प्राइस अपसाइड की तरफ है। अब जो रेजिस्टेंस थे उसको प्राइस ने ब्रेक किया अपसाइड की तरफ और रेजिस्टेंस अब सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया और प्राइस क्या कर रहा है, इसी जगह पर अपने सपोर्ट्स ले रहा है। इसको मूव करने दीजिए, जहाँ कहीं भी जा रहा है इसको जाने दो। हमें वेट करना है कि प्राइस कब हमारा हमारे लेवल पर आता है और जब भी प्राइस हमको हमारे लेवल्स पर दिखेगा हम इसको ट्रेड कर देते हैं। जैसे ही प्राइस इस जगह पर आएगा आपको ये देखना है कि आज का ट्रेंड आइडेंटिफाई हम कैसे कर रहे हैं, कि क्या सेल साइड की तरफ के मूव्स हो सकते हैं कि या फिर बाई साइड की तरफ के मूव्स मूव होंगे। अपना एक स्टॉप लॉस डिफाइन करेंगे हम लोग और अपनी एक एंट्री डिफाइन कर लेंगे। लेकिन ये याद रखना है कि जब प्राइस अब जैसे इस एक जगह पर है तो जैसे ही प्राइस यहाँ पर आएगा आपको अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेने हैं। अब इसके लिए सिंपली हम क्या करेंगे ना, अपोलो हॉस्पिटल का अपना एक एग्जाम्पल लेंगे जो कि ऑलरेडी हम लोग कर रहे हैं। 5 मिनट पर गए, अब 5 मिनट पर थोड़ी सी एग्रेसिव एंट्री थी इस जगह पर। 5 मिनट्स पर क्या हुआ और एंट्री कब लेनी है, जब प्राइस आपका इस जगह पर आकर के ट्रेड करेगा, ट्रेवल करेगा, तभी हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे।
और एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं कि ये आपका अंबुजा सीमेंट है। अंबुजा के अंदर अपना एक लेवल मार्क्ड है। अब इस लेवल को हम लोग कैसे रीड करेंगे कि प्राइस ने एक इस जगह पर रेजिस्टेंस फॉर्म किया और यहाँ से सीधे नीचे गिर गया और फिर प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। यहाँ पर इसने कई सारे सपोर्ट्स लिए और ये रीडिंग हम लोग कहाँ पर कर रहे हैं, आवरली टाइम फ्रेम पर। वापस से प्राइस हमारा नीचे गिर गया और फिर से देखिए अप साइड की तरफ मार्केट गई है और अभी इसने जो ट्रैवलिंग स्टार्ट की वो आज से की हमारे लेवल के थ्रू। समझ पा रहे हैं कि एक वो पॉइंट जहाँ से प्राइस आपको बार बार रिएक्ट होता हुआ नजर आएगा, सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस, ठीक है। और आज भी मार्केट यहीं पर है। सो 389, अब हम जाएंगे सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर और वहाँ पर अपनी एंट्री डिफाइन करने की कोशिश करेंगे। देखिए क्या हो सकता है कि प्राइस ने ओपनिंग दी हो, यानी कि ओपनिंग हमेशा एक रेजिस्टेंस होगी, रेजिस्टेंस या फिर सब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाए और यहीं से नीचे की दिशा में गिर जाए, तो ठीक है, इसने अपने रेजिस्टेंस को रिएक्ट किया और प्राइस में वहाँ से सेलिंग आ गई। अब अगर अप साइड में जाते हुए प्राइस के अंदर कोई सेलिंग आती है और ये सेलिंग फेल होने लगती है, सेलिंग के अप साइड की तरफ जाने लगती है, तो ये एक बाइंग का मूवमेंट होती है, बाइंग का सिम्टम होती है। सेम चीज़ आप देखोगे अंबुजा सीमेंट के अंदर कि प्राइस ने किया क्या है, रेजिस्टेंस इस जगह से प्राइस हमारा नीचे गिर गया, ठीक है, अगेन रेजिस्टेंस, प्राइस हमारा नीचे गिर गया, फिर से रेजिस्टेंस, प्राइस हमारा नीचे गिर गया। ओके, आज की मार्केट में क्या हुआ है कि प्राइस डाउन साइड की तरफ आया और इसने अप साइड की तरफ जाने के बाद में एक सेलिंग दिखाई, नीचे गिरी मार्केट, यहाँ से देखिए वापस से अप साइड का मूवमेंट और ये सेलिंग फेल हुई और मार्केट अप साइड की तरफ। यहाँ पर हमें एंट्रीज के कंफर्मेशंस देखिए किस तरह से लेने हैं कि अगर, अगर मार्केट को नीचे की तरफ जाना है तो ये यहाँ से गिर जाए, वापस से देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया और अब अगर नीचे जाना तो फिर यहाँ से चला जाए। तो यहाँ पर क्या हुआ ना, एक सेलिंग आई और ये सेलिंग फेल हो गई और अब हम यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे और जो आपका स्टॉप लॉस जाएगा इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे हम लोग अपना स्टॉप लॉस लगा देते हैं। एंट्रीज की और भी टेक्निक्स होती हैं, कई सारे मेथड्स होते हैं जिसके थ्रू हम लोग अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करते हैं, उस पर एंट्री लेते हैं। ये एक बहुत बेसिक सी चीज़ हो गई कि प्राइस का एक एक्सपेक्टेड एरिया हमने देख लिया, ये वाला पॉइंट, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, ठीक है। आवरली टाइम फ्रेम के थ्रू हमने रेजिस्टेंस निकाला। अब यहीं पर देखिए मार्केट हमारी ओपन भी इसी जगह पर हो रही है और ओपन एक रेजिस्टेंस बन जाता है क्योंकि मार्केट फिर वहाँ से नीचे आई है, ठीक है। इस पर दो चीज़ें हो गई और वापस से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है और फिर से यहाँ से क्या हो रहा है, सेलिंग आ रही है। अब अगर मार्केट को गिरना तो फिर यहाँ से गिर जाए, लेकिन फिर से मार्केट उसी जगह पर पहुंच जा रही है जो इसका रेजिस्टेंस पॉइंट है और इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रही है। हम लोग यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं और जो लेटेस्ट हमारा स्विंग होता है उस जगह पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। समझ पा रहे हैं ना, तीन तीन कंफर्मेशन है। एक तो हमारा हायर टाइम फ्रेम का रेजिस्टेंस, दूसरा आज की मार्केट ने जैसे ही ओपनिंग की यहाँ पर एक रेजिस्टेंस फॉर्म कर दिया और प्राइस वहाँ से नीचे गिर गया और फिर से देखिए मार्केट ऊपर जा रही है, फिर से यहाँ पर सेलिंग आई, सस्टेन नहीं हो पाई और मार्केट सीधे अपसाइड की तरफ। इस जगह पर हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं।
आई होप कि समझ में आया होगा। आप इतनी सी बात सिर्फ याद रखो। अब अंबुजा सीमेंट है, हालांकि हम इसको ट्रेड तो नहीं कर रहे, रैंडमली ये स्टॉक अपने पास आया है, लेकिन फिर भी देखिएगा इसका मूव आपको अप साइड की तरफ ही दिख जाएगा। एक रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट पॉइंट, एक रेजिस्टेंस या फिर एक support point. Price down side की तरफ जा रहा है, यहाँ से चांसेस है ये अप साइड की तरफ भी जा सकता है और यहाँ से चांसेस है कि मार्केट हमारी नीचे भी जा सकती है। ठीक है, कंफर्मेशन हमें इस जगह से लेने होते हैं। बाकी ये सारे पॉइंट्स ये नो ट्रेडिंग जोन होते हैं। प्राइस किस तरह से आपके एरियाज पर या आपके लेवल पर रिएक्ट कर रहा है उससे ये तय होता है कि फिर हमें उसके अंदर ट्रेड किस दिशा में, समझ पा रहे हैं। अब यहाँ पर हमारे पास रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं, मार्केट यहाँ पर जाने के बाद अपनी वॉल्यूम्स को ड्राई कर रही है और अप साइड की तरफ जा रही है। अब यहाँ पर ये कंफर्मेशन हमें मिलते चले जा रहे हैं कि प्राइस के अंदर जब जब इसके अंदर मूवमेंट आ रहे हैं, नेगेटिव वे की मूवमेंट्स आ रही है, सेलिंग्स आ रही हैं, तो प्राइस की जो वॉल्यूम्स है वो इंक्रीज हो रही है एंड ग्रीन वॉल्यूम्स जितनी वो कम होती चली जा रही हैं। तो बुलिशनेस हमें शो नहीं हो रही और मार्केट वहाँ से लगातार नीचे की तरफ जा रही है। ये एक सिंप्लीफिकेशन है हमारे आवरली टाइम फ्रेम का। तीन स्टॉक्स के ऊपर हमने एग्जांपल आपको दिखाए हैं और तीनों ही लाइव मार्केट में चल रहे एग्जांपल्स हैं। अंबुजा सीमेंट देख लीजिएगा, लास्ट तक आपको वो अपसाइड की तरफ ही दिखेगा। और अपोलो हॉस्पिटल के अंदर जो हमने अपने टारगेट्स लगा रखे हैं वो फोर फोर वन नाइन के हमारे टारगेट्स हैं। क्यों? आंसर है ये आवरली टाइम फ्रेम पर मिलेगा। इसके अंदर देखिए कल के सेशंस के रेजिस्टेंस पॉइंट हमारे इस जगह पर हैं। यहाँ से मार्केट ने ओपनिंग दिखाई दी और ओपनिंग के बाद से फिर प्राइस हमारा सीधे नीचे गिर गया था। तो कल का जो इसका ओपनिंग पॉइंट है यहाँ पर हमारे अपने टारगेट्स हैं। और कल के ओपनिंग के पास में देखोगे जो 325 की कैंडल हम बोल रहे हैं आपको बार बार, थ्री कल की कैंडल का लो भी आपको उसी जगह पर। सिंपल सा ये हमारा टारगेट पॉइंट है, एंट्री हमने आपको बताई थी और ये हमारा स्टॉप लॉस का एरिया है। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है फोर टू फोर फाइव के आसपास का अपना प्रॉफिट चल रहा है। ओके, सो थैंक्स। वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई बड़ा मूवमेंट होता है फिर हम इसके अंदर कोई एक्शन लेते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। आवरली टाइम फ्रेम को इसलिए भी रिकॉग्नाइज़ किया जाता है ज़्यादातर क्योंकि कई सारे मेथड्स में अर्ली टाइम फ्रेम की जो रीडिंग होती है वो काफ़ी स्ट्रांग होती है। हाँ, अगर हम कंपेयर करेंगे डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग से तो उतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होती, बट हाँ आवरली टाइम फ्रेम से लोअर के जितने भी टाइम फ्रेम्स हैं उससे ज़्यादा स्ट्रांग हमारी आवरली टाइम फ्रेम की रीडिंग होती है। अब इसमें कई सारे टेक्निक्स हम लोग लगा सकते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि प्राइस में हायर हाई और हायर लोज के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं अपने प्राइस एक्शंस के अंदर, कि highs lows highs lows highs lows high. अब यहाँ पर जाने के बाद मतलब कि ये जो ब्लैक लाइन है ये अपना एक रेजिस्टेंस एरिया है जिसको कि हमने डेली हायर टाइम फ्रेम से निकाला है, अर्ली टाइम फ्रेम से। अब यहाँ पर पहुँचने के बाद में प्राइस क्या कर रहा है, अपने लोज को प्रोटेक्ट कर दे रहा है, ये जो लोज हैं इसको ब्रेक कर दे रहा है। और यहाँ पर जाने से पहले प्राइस अपने हाइस को ब्रेक कर रहा था और जैसे ही प्राइस अपने रेजिस्टेंस पॉइंट पर आया, इस रेजिस्टेंस पर पहुँचने के बाद में फिर प्राइस अपने लोस को ब्रेक करने लगा। सो एक तो ये तरीका होता है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का। दूसरा डबल टॉप होता है, एम डब्ल्यू पैटर्न्स, ये काफ़ी सारे पैटर्न्स हैं जिसके यूज़ हम लोग हायर टाइम फ्रेम पर या फिर आवरली टाइम फ्रेम पर करते हैं। लेकिन सिंपली आज के वीडियो में जो चीज़ आप देखोगे ना, हमने क्या किया है, दो या तीन चीज़ों के कन्फर्मेशंस अपने लिए हैं रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कन्फर्मेशंस के। सबसे पहला हमारा hourly time frame, hourly time frame के अकॉर्डिंग हमने एक रेजिस्टेंस पॉइंट निकाल लिया। इसके बाद में डेली टाइम फ्रेम पर जाकर के जस्ट फॉर कंफर्मेशन हमने सिर्फ एक बार झलक देखी वहाँ पर कि डेली टाइम फ्रेम पर जाकर के वापस चले, फिर से आवरली टाइम फ्रेम पर जितनी भी रीडिंग की हमने सारी आवरली टाइम फ्रेम पर की और बाद में लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के यहाँ पर अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लिए। क्यों? क्योंकि प्राइस हमारा बार बार अगेन एंड अगेन हमारे एरिया पर जाने के बाद में गिर रहा है, फिर से गिर रहा है, फिर से गिर रहा है। और ये स्ट्रक्चर बहुत मायने में बहुत ज़्यादा कारगर होता है और बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है। आप देखोगे कि प्राइस यहाँ पर क्या कर रहा है, इस तरह से इसने एम पैटर्न बना दिया या फिर डब्ल्यू पैटर्न बना दिया। इन सारे पैटर्न्स वगैरह को हम इतना बहुत ज़्यादा देखते ही नहीं, हम इनको सबको नहीं देखते। हाँ, हम ट्रेड कर रहे होंगे और चांसेस हैं कि वहाँ पर डब्ल्यू या एम या जितने भी पैटर्न्स आप ट्रायंगल पैटर्न्स है, डिसेंडिंग ट्रायंगल है, सिमेट्रिकल है, फ्लैग है, कप एंड हैंडल है, जितने भी हेड एंड शोल्डर, ये सारे बन रहे हों, लेकिन हम नहीं देखते वो। हमारे पास अपना फिक्स्ड एक पैटर्न है, उसको ही देखते हुए हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। अपोलो हॉस्पिटल के अंदर से अब बाहर निकलने का टाइम आ चुका है, बिकॉज मॉर्निंग से ही हम इसके अंदर वेट कर रहे हैं कि कोई अच्छा मूवमेंट हमें अपोलो हॉस्पिटल दिखा दे, बट नहीं शो किया है। अगर यही इसके अंदर चलता रहा तो कल क्या होगा कि प्राइस अपना जो इसका सबसे पुराना रेजिस्टेंस एरिया इसको ब्रेक करके प्राइस हमारा अप साइड की तरफ निकल जाएगा। हालांकि आज ऐसा कुछ नहीं हुआ है। हमने जो रिकॉग्नाइज़ किया था, ट्रेंड आइडेंटिफाई किया था, डाउन ट्रेंड इसके अंदर हमने अपना आइडेंटिफाई किया था। हालांकि फिर प्राइस अगर डाउन में नहीं गया तो फिर ये अप में भी नहीं गया, यानी कि पूरे दिन हमारा जो स्टॉप लॉस है वो पूरी तरह से सेफ स्टॉप लॉस रहा है। और प्राइस आप देख ही रहे हो बिल्कुल एंट्री पॉइंट पर है, दो सौ दो सौ रुपये का प्रॉफिट चल रहा होगा, छः सौ रुपये का प्रॉफिट चल रहा है। तो, तो इतने कम प्रॉफिट का क्या ही है, करीब साढ़े तीन सौ तीन सौ रुपये तो ब्रोकरेज अपनी चली जाएगी पूरी पूरी अगर हम मान के चलें तो ठीक है, कॉस्ट टू कॉस्ट ही हम एक तरह से निकलेंगे। लेकिन ये अपने आप में एक काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आप जो स्टॉप लॉस लगा करके रख रहे हो वो स्टॉप लॉस आपका लास्ट तक सेफ है। एसएल सेफ रहना चाहिए, प्रॉफिट तो कुछ ना कुछ आप लेकर के ही निकलोगे बाहर, इतनी सी चीज़ याद रखो। चलिए तो अब हम लोग यहाँ से बाहर निकलते हैं। सबसे पहले स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल। चलिए एंड अब पोजीशन बुक, कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं है, कॉस्ट टू कॉस्ट ही हम इसको एक तरह से एग्जिट अपनी मानेंगे, मानेंगे कि वो कॉस्ट टू कॉस्ट ही एग्जिट अपनी हो रही है। तो four four nine nine point two five, two hundred के अराउंड का प्रॉफिट है, square of four four nine nine Exit four four nine nine, order book अभी ये लीजिए, एग्जिट्स हो रहे हैं, सारी क्वांटिटीज निकल गई हैं। ज़ीरो वन फिफ्टी का प्रॉफिट है। <laughs> इससे ज़्यादा ब्रोकरेज देंगे हम लोग, करीब दो सौ रुपये हमें अपनी जेब से देना पड़ेगा। साढ़े तीन सौ की ब्रोकरेज आएगी तो वन फिफ्टी है, वन फिफ्टी और हाँ दो सौ रुपये करीब हम लोग अपनी जेब से देंगे। चलता रहता है। ये ट्रेड जो हमने एग्जीक्यूट किया अपना करीब एक हफ्ते या दस दिन के बाद हम कोई ट्रेड अपना एग्जीक्यूट कर रहे हैं। ओके, सो आई होप कि आज के वीडियो आपने काफ़ी एंजॉय किया होगा और आवरली टाइम फ्रेम पर जो चीज़ हमने बताई हैं उसकी आप प्रैक्टिस करना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि डेली टाइम फ्रेम को रीड करना उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। आवरली टाइम फ्रेम पर आपको प्राइस स्ट्रक्चर्स ज़्यादातर देखने को मिलेंगे, इस वजह से ही आज के वीडियो में हमने आवरली टाइम फ्रेम के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट करके आप लोगों को शो किया। सिंपली एक रेंज मार्क कर लेनी है, नेकेड आइज के थ्रू आप मार्क करोगे, कोई इंडिकेटर नहीं लगेगा, किसी तरह का कोई शॉर्टकट नहीं। वॉल्यूम्स के, वॉल्यूम्स का यूज़ अगर आपको आता है तो ठीक है, वो प्लस पॉइंट बन जाएगा, और अगर नहीं भी है तो भी आप करो। नेकेड आइज के थ्रू जस्ट आप इमेजिन करो कि आपने एक ऐसी लाइन ड्रॉ कर रखी है जहां पर प्राइस के मूवमेंट्स आकर के स्टक हो जाते हैं। ये क्लियर सपोर्ट्स मिलते हैं इसको, क्लियर। हालांकि जब रियल मार्केट में जाओगे तो इतने साफ सुथरे प्राइस एक्शंस आपको नहीं मिलेंगे, लेकिन आपको इमेजिन ये करके चलना है कि आपको कुछ इस तरह के प्राइस स्ट्रक्चर्स फाइंड करने हैं, समझ गए ना। ऐसे स्ट्रक्चर्स फाइंड करो और जहां पर भी आपको ये स्ट्रक्चर्स मिल जाए अपने लेवल पर प्राइस के आने का वेट करो, ट्रेड कर दो, ठीक है। सिंपल, सिर्फ और सिर्फ इतना ही करना है, बाकी मार्केट कहीं जाने वाली नहीं है, यहीं पर ये क्लोज हो जाएगी। पब्लिक TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप चाहो तो TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो। So thanks and we will meet again.